तो इंटरमीडिएट का रिजल्ट मार्च के तीसरी सप्ताह यानी 21 मार्च तक आने की संभावना है। तो फाइनली आज से इंटरमीडिएट कॉपी की जांच शुरू हो रही है। तो आइए जानते हैं विस्तार पूर्वक जो न्यूज़ है कि मार्च के तीसरे सप्ताह में इंटरमीडिएट का रिजल्ट आ रहा है और आप न्यूज़ को देखने के बाद अवश्य जान जाएंगे कि क्यों आएगा मार्च के तीसरी सप्ताह में। तो यहाँ पर देख सकते हैं न्यूज़ में कि आज से शुरू हो रही है इंटरमीडिएट उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन कार्य 26 फरवरी से लेकर के 9 मार्च तक चलेगी। यानी इंटर कॉपी की जो जांच है 26 फरवरी से लेकर के 9 मार्च तक चलेगी। बोर्ड ने सभी तैयारी पूरी कर ली है। हड़ताली शिक्षकों का भी कॉपी मूल्यांकन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। शिक्षकों के योगदान नहीं करने पर Bihar विद्यालय परीक्षा समिति ने मान्यता प्राप्त सभी संस्थान एवं शिक्षा से जुड़े सभी व्यक्तियों को भी मूल्यांकन कार्य में लगाने के आदेश दिए हैं ताकि रिजल्ट सौ समय पर जारी किया जा सके। सूत्रों की माने तो इस बार इंटरमीडिएट परीक्षा का रिजल्ट मार्च के तीसरे सप्ताह में जारी करने की बोर्ड की योजना है। पिछले वर्ष इंटरमीडिएट का रिजल्ट 30 मार्च को जारी किया गया था और इस बार उससे पहले Bihar board जो है रिजल्ट जारी कर एक इतिहास रचना चाहता है। तो आइए जानते हैं इनसे जुड़ी अन्य महत्वपूर्ण खबर को भी। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि बिना डीएम के अनुमोदन सेवानिवृत्त शिक्षकों को भी लगा सकते हैं मूल्यांकन में। समिति ने कहा कि सभी जिलों को स्पष्ट रूप से निर्देश दिया गया है कि जिन मूल्यांकन केंद्रों पर मूल्यांकन कार्य के लिए शिक्षक उपस्थित नहीं होते हैं, वैसी परिस्थिति में मूल्यांकन केंद्र पर अन्य लोगों को लगाया जा सकता है। इसमें सेवानिवृत्त शिक्षक जो सड़सठ वर्ष से कम उम्र के हैं और कॉलेजों के सेवा कॉलेजों के जो है सेवानिवृत्त शिक्षक जो सत्तर वर्ष से कम के साथ अन्य अनुशंसित समानता प्राप्त कॉलेजों, स्कूलों के साथ विभिन्न शिक्षा से जुड़े पढ़ाने के अनुभव वाले लोगों को उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन के लिए स्थानीय स्तर पर यह सहपरीक्षक के रूप में नियुक्त किया जा सकेगा। नियुक्ति के लिए नियुक्ति के लिए जिला पदाधिकारी अथवा जिला शिक्षा पदाधिकारी के अनुमोदन की आवश्यकता नहीं होगी। प्रस्तावित हड़ताल से मूल्यांकन कार्य प्रभावित होने की स्थिति में सभी अनुदानित संस्थानों के शिक्षकों को भी इस कार्य में प्रतिनियुक्त किया जा सकता है। तो Bihar विद्यालय परीक्षा समिति से संबंधित जानकारी तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।